कि रीर मंड्गार्ड आपको मिलेगा मैटल में झो गटल दो पार्टापको मैटल में और दो ही पार्ट अपना यहां पर फाइबर में सब्सक्राइब में सक्राइब स cuántu एक राइगा सौ्परोवा पहलेविए टॉप था अभी भीये टौप ही रहने वाला यह बेस, टॉप, सुपरनोवा, बेस वेरियंट 2.48 और टॉप एंड वेरियंट 2.48 तो है गई जब कम्टक्ट वे नीव वीडियो तो आज का वीडियो अपना होने वाला है All-Nue Royal Inf truly, Meteor 350 के Air Aura Variant के बारे में एक ठीकलर न्यू वेरियंट ही Meteor 350 लाइनप में एड हो चुका है आप इन तोटल चार वेरियंट में Meteor 350 अविलेबल रहेगा base variant अपना हो जाता है fireball फिर आजाता है stellar third variant अपना हो जाता है Aurora जो कि अपने पास ये variant अवेलेबल है और top and variant पहले की तरह अभी भी supernova ही रहने वाला है वीडियो में आगे चलके सबी variants आप लोगों को देखने को मिल जाने वाले हैं अपने पास अवेलेबल हैं मेटियो 350 के सारे ही वेरियंस प्लस वेरियंस के कोडिंग प्राइसिंग भी आप लोगों को मिल जाने वाली है और इस पर्टिकुलर वेरियंड के बारे में तो सारी टीटेल अपन लोग कवर करने हो आले हैं अरोरा वेरियंट में काफी कुछ चीजे ऐसी आई है जो कि मेटियॉर में फर्स टाइम आई है जैसे कि स्पोक वील अभी तक अलोई जी हाया करते थे मेटियॉर में लेडी में आप लोगों को हेड्लेम मिल जाता है जो कि सुपर मेटियॉर सिक्सफिट वाला सेम यूनिट है उसके अलावा क्रोम में इंजन आ जाता है क्रोम में ही साइड स्टेंड भी आ जाता है और सीट भी यहाँ पे चेंज है मेजर अपडेट अब ट्रिपर मेटर आप लोगों को स्टेंडर मिल जाने वाला है मेटियॉर 350 में जो कि डीच में डिसकंटिनू हो चुका था बट अ एंड होने वाला है 2.72 वेरियंट के अपकी प्राइजिंग चेंज रहेगी इस वेरियंट में टोटल तीन कलर अप्शन अविलेबल रहने वाले हैं एरोरा ग्रीन आज अपने पास अविलेबल है शेड काफी अच्छा है प्लस जो कॉमिनेशन बन रहा है ना कोम के साथ भी अगेन और औरेंज और ओफवाइड का यह काफी साथ अप लोगों को पसंद आएगा कैमरा इतना जस्टिस नहीं कर सकता जितना की इन रियल देखने में अच्छा लगने वाला है एड्लेम सट अप LED में आ चुका है जो कि सूपर मेट्योर 650 वाला सेम यूनिट है इंटर से अभी आप लोगों को सूचेबल मिल जाने वाला है एज स्टेंडर जो कि क्लासिक में भी रहता है मेट्योर में भी सेम ही सेटप है इस वेरियंट के अकोडिंग यहाँ आप लोगों को हेड्लेम हाउजिंग और इंडिकेटर हाउजिंग भी क्रोम में ही यह सेटप भी बन जाने वाला और काफी जादा यूज इस पर्टिकुलर वेरियंट में क्रोम को मिल जाने वाला है फाइबर में फ्रेंड मढगाड है टेलिस को पिक्सर स्विंचन सेटप है थिकनेज और ट्रेवल यह आप लोग देख सकते हो तूरिंग के लिए काफी अच्छा ऑप्शन य कुछ अपका इस साइब से बन जाता है फ्रेंट मढगाड फाइबर में हैं दो पार्ट यहां पे आप लोगों को फाइबर में बिलेंगे और दो ही पार्ट आपको मैटल में मिलेंगे फ्रंट ब्रेकिंग थ्रियंडेड एमें बाइबरी रियर डियूल चनल लेएज यानि है यह प्रोपर जो हाउसिंग है यह आपको ग्लॉसी ब्लेक टोन में अब मिल जाया करेगा आई बटान आजाता है जो कि एमाइडी से रिलेटेड रहने वाला है कॉमिनेशन है डिजिटल प्लस एनलोग हाई बीम लो बीम प्लस पास थ्रिन वन एक सुच यहां है रॉयल इ तक मार्किंग है क्रूजिंग एक अपन बात करते हैं कि कंटीनीव क्रूज कित्में पर सकते हैं तो 110-120 तक आप लोग मिटी और के साथ ना क्रूज कर सकते हो लॉंग राइट के लिए काफी ज़दा कमफर्टेबल हो जाती है आफ्टर मार्केट या फिर कंपनी से ही इसे स और ट्रिप एफ सो यह सारा सेट अपको मिल जाने वाली है इन्फोर्मिशन आपकी डिजिटल विंडो में एमाइडी के रैपराउंड भी यहां पर क्रूम देखने को मिलेगा सो राइडर प्यों पे काफी सारा क्रूम अपना हो जाता है ग्रिप कवर करव वाला पैटन है और एंड दोनुही साइड आपको मिलेंगे क्रूम में देखते हैं तो फ्यूल टेंग का शेप और साइस सब कुछ पहले जैसा ही है जो कि फ्यूल टेंग कैपिसिटी रहा करता था दा विएल कैप क्रूम में टोटल फिफ्टी लिटर 15 लिटर पंतरा दीलिटर का फ्यूल प्रोवाइब यहां पर आएगा इंजन का ले आउट वाइकों में सीम सीरीज जो जेवन 349 सीरीज का एंजन हैं अंटर में क्लासिक बुलिट 350 और मिट्योर 350 सभी बाइक में सीम एंजन है अब काफ़ जादा रिफाइंड यह हो चुका है इसके फ्रेम की वज़े से भी और न 111 kg टोटल बाइक का वेट है ग्राउंड क्लेरेंस यहां आप लोगों को टोटल मिल जाने वाला है 170 mm तो टूरिंग के लिए काफ़ी अच्छा ओप्शन है फ्यूल टैंक काफ़ी अच्छी है 15 लीटर का टायर्स का सटप काफ़ी अच्छा है प्लस एक ओवरॉल काफ़ी अ प्लस यह जो रबर है यह जिसे की वाइबरेशन फूट पर काफ़ी कम फील हो सेंटर सेंट्रेंड है साइट सेंट आप कर आएगा अपन वाला है एक कवरिंग के साथ फुट ट्रेस्ट और साडी गाड़ यह बी दोनों आप लोगों को मिल जाता है रियर सस्पेंचन डिए तूल हईडरोलिक स्प्रिंग वाला कुम में से टप मिल जाता है काफी अच्छे एड़्जस्पंट भी यहां पर लोग कर सकते हो रियर टायर सेम सीट ट्यूब टायर मिल जाता है रियर टायर की ग्रेडिंग 147 17 100 सक्षिन अपना फ्रंट था 140 सक्षिन अपका हो जाता है रिय ब्रेकिंग डिल्चनल अले बिस बाइबरी फ्रंट बाइबरी रियर रियर अपना रहने वाला है 270 में ट्रेंड एम फ्रंट था 270 में का रियर है वही सस्पेंचन आजाता है एक्जोस्ट भी यहां पर लोग को क्रूम में ही मिलेगा काफी अच्छी क्वालिटी का क्रोम है ह इस पर्टिकुलर वेरियंड में टूरिंग सीट आपको एज स्टेंडर्ड मिलेगी काफी अच्छा यह सेटप बन जाता है अगर अधार वेरियंड भी लेते हो तो यह सीट आप लोग एजसरी से कंपनी से ही परचेस करके इंस्टॉल करवा सकते हो रोल इन फिल्ड के प्र के लिए ही और यह कुछ अपना इंजन का ले आउट रहेगा अपोजर्ड साइट से बैंट पाई भी आप लोग देख सकते हो लेगार्ड के लिए एक्स्ट्रा पे करना रहेगा वह पार्ट ऑफ एक्सेसरी आपका रहने वाला है फ्योल टैंक अपोजर्ड साइट से कुछ इस टैप के बन जाता है तो यह हो जाती है अपनी सारी डीटेल एरोरा वेरियंट के बारे में आप लोगों को दिखा देते हैं अधर वेरियंट मेटियोर 350 के यही सेम इंजन देख सकते हो जो कि आप लोगों को बुलिट पी भी है क्लाजिक 350 भी है यहाँ पे अपने पास ह मेटियोर का एक स्टेलर वाला वेरियंट जो की रहता है सेकंड सेकंड बेस स्टेलर अपना यह है कुम और ब्लैक आउट का यह पूरा कॉमिनेशन बनेगा जैसे कि आप लोग देख सकते हो एक्जॉस्ट क्रूम में बट इंजन का ले आउट अप कर रहेगा मैंट ब्लैक म में भी इंस्टॉल एक्स्ट्रा पे करके आप लोग करवा सकते हो एरवेंट के साथ यह अपना सेट अप रहेगा तो यह हो जाता अपना टॉप और वह है सेकंड बेस यह रहने वाला अपना बेस वेरियंट यानि यह फायर बॉल 2.48 ऑन रोड जायपूर इसकी प्राइसिं फिल होने वाला है वीडियो अप्लोडेड है डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जायगा अप लोगों को टॉप एंड वेरियंट का भी यहनि कि अधर वेरियंट का भी सो बेस टॉप सुपर नोवा सेकंड बेस स्टेलर और थर्ड वेरियंट अपना कवर होई चुका है यह रह जो कि रहने वाला है aurora टोटल तीन कलर ओप्शन aurora वेरियंट में अप लोगों को मिलेंगे उसी तीन कलर ओप्शन में aurora वेरियंट अपना अवेलेबल रहने वाला है यह हो जाती है अपनी सारी डिटेल प्राइस पुराइंट एक बर में फिर साप लोगों बता देता लाइक भी करदेना शेर भी करदेना सब्सक्राइब करके बैल आइकन को अल भी कर देना जरूरे इससे टाइप की वीडियो प्लोग लिए रेगुलर अपने चैनल पर आते ही रहते हैं तो करते हम यह वाला वीडियो एंड गलियो के साथ नेक्स डे जब तक नियुद गयान ल